जैसे आप यहाँ पे instant buy पर click करोगे आपका जो order है वो execute हो जाएगा यहाँ किस तर से हमारा stop loss और target दोनों एक साथ यहाँ पे लगा हुआ है हेलो दस्तों स्वागत थेक्व फिर साथ सभी का हमारे इस नए वीडियो में दोस्तों आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा important होने वाला है क्योंकि आज के इस वोड़े में हम लोग धन application के थ्रू option trading करते से महीं हम लोग कैसे stop loss और target दोनों एक साथ सेट कर सकते हैं चार्ट के उपर ही और pnl भी आप लोग वो चार्ट के उपर ही दिखाई देगा तो यह सारी चीज़े आप कैसे कर सकते हो सारी चीज़े आज की इस वोड़े में हम लोग डिटेल में जानेंगे अगर आप भी जानना चाहते हैं तो यह वीडियो पूरा एंड देखना कहीं पर बिस्किप मत करना चलिए आज का यह वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने इस पहले आप सभी के एक छोटा सा डिस्क्लेमर यह है यह वीडियो सिर्फ एजुकेशनल और इन्फोर्मेशनल प्रपसेस से है इस वीडियो मे मैंने यहाँ पर स्प्लेट स्क्रीन करके दो चार्ट को ओपन करके रखा हुआ है जिसमें एक चार्ट यहाँ पर हमारे प्रीमियम का है जो कि 22,400 का कॉल अप्शन है और यहाँ पर हमारा एक निप्टी 50 का पैरेंट चार्ट है जिसमें हम लोग यहाँ पर ट्रेड करने वा मार्केट जो कि यहाँ पर चार्ट के ऊपर भी देख सकते हैं जो निप्टी 50 है वो स्ट्रॉंग अपने सपोर्ट लेवल के आसपस आ चुका है जो कि चार्ट के ऊपर आप लोग को दिखाई दे रहा है तो यह हमारा प्राइस एक्षन भी बन रहा है और यहाँ से हम लोग पर ब्रेकेट रठ्ट कर लेना है स्टार्टिंग में आपको इसको स्क्रोल करेंगे तो यहाँ पर ब्रेकेट रडर का ऑप्षन मिल जाएगा मोवाईcon के अंदर ही याँ पर लोगगो को लिमिट प्राइस दालने का ऑफचन मिल जाता है आप किस लिमिट प्राइस पे इसक आप select कर सकते हो 10% का target 10% का stop loss जो की 12.45 पैसे का यहाँ पर होता है तो यहाँ पर इस तरह से उपर और नीचे की तरफ आपका stop loss और target दोनों लग जाएंगे तो यहाँ पर अभी देखे 125 रुपए इसका premium चल रहा है इसको हम लोग near यहाँ पर कर लेते हैं 125 रुपए so that हमारा यह जो order है वो जल्दी से place हो सके तो यहाँ पर देख सकते हैं 124 रुपए 25 रुपए के आज पर चल रहा है अब यहाँ पर आप लोग को margin देख लेना है कि कितना margin requirement होने वाला है अभी मैं यहाँ पर दो डाल दूँगा इसके लगा यहाँ पर अभी मैं instant buy पर click कर अगर market उपर की तरब जाता है nifty 50 तो हमारा premium भी उपर जाएगा और nifty 50 अगर गिरेगा तो हमारा premium भी गिरेगा तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हो 240 रुपए के आसपा से भी loss दिखाई दे रहा है और हमारा जो stop loss है 12.5 पॉइंट का वो हमारा यहाँ पर लगा हुआ ह कितने रुपए पर 110 रुपए पर और उपर की तरब target हमारा 135 रुपए पर लगा हुआ है तो अब हम लोगों को देखना होगा कि stop loss हीट होता है या फिर target इन दोनों में से कोई भी एक चीज़ अगर हीट होता है तो हमारा exit हो जाएगा another वाला जैसे अगर stop loss हीट होता है तो target cancel हो जाएगा और अगर target हीट होता है तो stop loss हमारा automatic cancel हो जाएगा तो इस तर से आप धन application के उपर अपना stop loss और target दोनों एक साथ order को place करते से में ही लगा सकते हो अब हम लोगों को पूरा order का detail चेक करना है तो आप यहाँ पर mobile phone के अंदर भी देख सकते हो simply back कर लेना है order वाल कर रहा है तो अभी last 3 candle जो है वो sideways हो चुका है यही है पर move कर रहा है अब हम लोगों को देखना है कि market यहां से support लेकर कि उपर जाता है यह नहीं हमारा view है कि market उपर जाएगा और हम लोगों के यहाँ पर premium में भी उपर की तरफ तेजी देखने को मिल सकता है तो अभी आप देख सकते हो 200-200 रुपए क्या सपस profit में दिखाई दे रहा है और अगर आप इसको किसी भी time exit करना चाहते हो market price पे तो आप simply यहाँ पर close position पर click करके अपने position को आप close कर सकते हो और दोस्तों अगर आपको अपने order का पूरा detail चेक करना है तो आप यहाँ पर mobile phone के अंदर भी जिसमें आप लोगों को दिखाई देगा कि buying average price आपका कितना था कितनी quantity में आपने trade किया हुआ है और buying value कितना था वहीं आप यहाँ पर live देख सकते हो कि अभी LTP इसका कितना चल रहा है premium का कितना quantity है और कितना अभी इसका value है total आपका PNL यहाँ पर भी so करेगा और यहाँ पर भी आपका सोग कर रहा है तो इस तर से आप यहाँ पर mobile phone के अंदर order place कर सकते हो laptop अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर चार्ट के उपर ही सारी चीजों को एक साथ देख सकते हो और manage कर सकते हो यहाँ पर आपने देखा कि किस तर से हमारा stop loss और target दोनों एक साथ करना है तो simply यहाँ पर click करके आप उपर की तरफ ऐसे trail कर सकते हो manually और simply modify order कर दोगे तो आपका यह जो order है वो modify हो चुका है यहाँ पर आप देख सकते हो चार्ट के उपर हमारा stop loss है वो उपर की तरफ आ चुका है तो इस तर से आप modify कर सकते हो stop loss को तो दोस्तों अभी आप देख सकते हो Nifty 50 अच्छे से यहाँ पर support लिया हुआ है और उपर की तरफ जा रहा है green candle बन रहा है so that हम लोगों को यहाँ पर अभी 600-600 रुपए क्या सपस profit दिखाई दे रहा है तो अभी हम लोगों को देखना होगा कि हमारा stop loss हीट होता है या फिर target यहाँ पर आप देख क्लिक करके उपर या नीचे की तरफ drag drop कर सकते हो जैसे अगर मैं यहाँ पर नीचे की तरफ अपना target को यहाँ पर 130 रुपए पर लगाना चाहता हूं तो simply यहाँ पर मैं ला करके और modify order कर दूँगा तो इस तरह से हमारा जो order है वो modify हो जाएगा तो यहाँ से अगर मैं इसक यहाँ पर देखा कि हमारा जो target है वो hit हो गया और हमारा यहाँ से position automatic cut हो गया है जो stopless वाला था अब आप यहाँ पर mobile phone के अंदर भी देख सकते हो रिफ्रेस करके कि जो हमारा profit है वो कितने रुपए का हुआ है और दोस्तों यहाँ पर आपको एक cancelled order दिखाई दे रहा है इस इसको अकर आपको detail चेक करना है तो simply आप mobile phone के अंदर order वाले टैप के अंदर आएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो nifty 50 18 अप्रेल 22,400 को call options जिसमें हमने limit लगा हरके रखा हुआ था 125 रुपए पर buying के लिए लेगिन हमारा जो order है वो 122 रुपए के आसपस execute हुआ था ज कितना आपका buying average value था तो आप यहाँ पर detail चेक कर सकते हो इसके अलाव जो आपने selling किया हुआ exit किया हुआ अपने position को उसका भी detail देखना है तो simply आप यहाँ से आगर के अपना detail चेक कर सकते है कि किस price पर आपने इस position को exit किया है कितनी quantity थी कितना इसका exit value था तो दोस्तों I hope आपको इस video में समझ में आगया हुआ कि किस तर से अपने position को बनाया जाता है कैसे exit किया जाता है और कैसे position बनाते समय ही stop loss और target दोनों एक साथ लगाया जाता है अभी आप यहाँ पर देख सकते है फिर से इसका premium नीचे की दरफ आ चुका है और अगर हम लोग यहाँ पर exit नहीं किये होते तो हमारे जो profit था वो हमारे हाथ से यहाँ पर निकल जुगा होता तो यहाँ पर मैं इस video के अंदर मैं आप लोगों को profit and loss नहीं दिखाना चाहता हूँ मैं आप लोगों को से process सीखाना चाहता था कि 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 इस तर से यह stop loss और target एक साथ काम करते हैं order करते समय ह जब आप option trading करते हैं तो दोस्तों मुझा परमेदे कि आज की इस video में आपको सब कुछ अच्छे समझ में आगे होगा कि कैसे धन application के through options को buy करते समय है इस top loss और target एक साथ लगाया जाता है अगर आपको इस video पसंद आ है definitely इस video को like किजेगा इस video कोई भी doubt कोई भी confusion है तो नि झाल